हमने इससे पिछले मॉड्यूल में ट्रू एक्सपेरिमेंटल डिज़ाइंस की तीन किस्मों के बारे में पढ़ा, जिनमें pre test, post test, control group design, post test only control group design and Solomon four group design था। अब उन्हीं तीनों को सामने रखते हुए, जैसे हमने इससे बहुत पहले भी जिक्र कर रखा है कि रिसर्च डिज़ाइंस का मकसद threats to validity of research findings जो हैं उनको कंट्रोल करना है, और हम दो तरह के थ्रेट्स पढ़ चुके हैं, इंटरनल थ्रेट्स हैं और एक्सटर्नल थ्रेट्स हैं। अब इस डायग्राम में जो आपके सामने है, ये टेबल बना हुआ है, इसमें आप हॉरिजॉन्टली देखें तो ऊपर internal threats to validity of research findings और एक्सटर्नल थ्रेट्स की लिस्ट बनी हुई है, और आप वर्टिकली देखिए तो इन तीनों डिज़ाइंस के जो भी हमने पढ़े इनके नाम दिए हुए हैं और इनको सिंबॉलिकली रिप्रेजेंट भी किया हुआ है। आपने अगर पिछले टेबल्स जो मैंने इससे पहले आपको दूसरे एक्सपेरिमेंटल डिज़ाइंस में दिखाए उनके साथ कंपेयर करेंगे तो ट्रू एक्सपेरिमेंटल डिज़ाइन वाले टेबल में आपको डिज़ाइन से पहले एक कैपिटल आर लिखा हुआ सबके साथ नज़र आ रहा है। ये बुनियादी फ़र्क है ट्रू एक्सपेरिमेंटल डिज़ाइंस में और बाकी रिसर्च डिज़ाइंस में जो हम एक्सपेरिमेंट में यूज़ करते हैं। इस आर का मतलब random allocation of subjects to groups है। जब आप एक्सपेरिमेंटल ग्रुप बनाएं या आप कंट्रोल ग्रुप बना रहे होते हैं तो आप जिन लोगों को इन ग्रुप्स में शामिल करना है उनको रैंडमली ग्रुप अलॉट करते हैं, तो ये रैंडमाइजेशन है। अब आप देखिए कि इस टेबल में जहाँ जहाँ फ़र्ज़ कर लें, आप सबसे पहले ऊपर pre test, post test, control group design लिखा है, इसके आगे आप देखें तो हर खाने में या प्लस का साइन है या प्लस के साइन के गिर्द ब्रैकेट लगी हुई है या फिर नेगेटिव साइन लिखा हुआ है। ये जहाँ जहाँ पे भी आ, प्लस का डिज़ाइन लगा हुआ है, इसका मतलब है कि इस डिज़ाइन की वजह से ये वाले जो थ्रेट्स हैं वो कंट्रोल हो जाते हैं, गोया ये आपकी रिसर्च फाइंडिंग्स पे असरअंदाज नहीं होते, उनको ख़राब नहीं करते। सो जब भी आप ये डिज़ाइन यूज़ करते हैं तो ये वाला थ्रेट कंट्रोल हो जाता है। मिसाल के तौर पे आप देखिए कि मैचुरेशन के सामने प्लस का निशान लगा हुआ है pre test, post test, control group design में। इसका मतलब यह है कि जब भी आप ये डिज़ाइन इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि आपके पास कंट्रोल ग्रुप मौजूद है तो एक्सपेरिमेंट के दौरानिए में जो स्टूडेंट्स के अंदर मैचुरेशन का लेवल बढ़ता है तो वो सिर्फ एक एक्सपेरिमेंटल ग्रुप के लोगों में नहीं बढ़ता, बल्कि जितना को वहाँ बढ़ेगा उतना ही मैचुरेशन का लेवल कंट्रोल ग्रुप के लोगों का भी बढ़ जाएगा। सो ये फाइनल रिज़ल्ट में अगर इसके मैचुरेशन की कोई कंट्रीब्यूशन आएगी भी तो वो दोनों में एज्यूमेडली बराबर आएगी। सो लिहाजा उनका मैच्योर होना during the process of experiment जो है वो असरअंदाज नहीं होगा कि आपके रिज़ल्ट के ऊपर। सो इस तरीके से आप इसको अगर टेबल को पढ़ेंगे तो आप देख सकते हैं कि जहाँ जहाँ प्लस का साइन आ रहा है इसका मतलब है कि ये वाले थ्रेट्स इस डिज़ाइन के इस्तेमाल से कंट्रोल हो जाते हैं। जिन जगहों पे प्लस का साइन है लेकिन उसके गिर्द ब्रैकेट बनी हुई है, इसका मतलब ये है कि ये इस डिज़ाइन को जब आप इस्तेमाल करते हैं तो ये थ्रेट वैसे ही रेलेवेंट नहीं रहता। जिन स्टडीज़ में डिज़ाइन यूज़ होता है वहाँ ये थ्रेट रेलेवेंट नहीं होता। और नेगेटिव साइन का मतलब ये है कि आप ये डिज़ाइन यूज़ भी करें तब भी ये वाला थ्रेट जो है ये अपनी जगह कायम रहता है। इसके कायम रहने का मतलब ये हुआ कि इस ये वाला थ्रेट जो है वो आपके जो स्टडी के रिज़ल्ट्स की वैलिडिटी है उस पर अभी भी असरअंदाज हो सकता है। तो इसको इस इसके ज़रिए से आप कंट्रोल नहीं कर सके, तो लिहाजा जब आप रिज़ल्ट्स को इंटरप्रेट कर रहे होंगे तो आप इस थ्रेट को कैसे हैंडल कर रहे हैं आपको इस बात का जिक्र वहाँ करना होगा। सो देखिए, True Experimental Designs में आप अगर पिछले टेबल से कंपैरिजन करें जो हमने इससे पहले एक्सपेरिमेंटल रिसर्च के डिज़ाइंस पढ़े, तो मेजॉरिटी ऑफ फैक्टर्स जो हैं इंटरनल भी और एक्सटर्नल भी जो आपके रिजल्ट्स के लिए थ्रेट हैं वो इसमें काफ़ी हद तक कंट्रोल हो जाते हैं। सिर्फ आपको कोई कोई ऐसा नेगेटिव साइन नज़र आ रहा होगा जो ये ज़ाहिर करता है कि ये वाला थ्रेट अभी भी कंट्रोल नहीं हो सका। मेजॉरिटी ऑफ थ्रेट्स इसके ज़रिए से हैंडल किए जा सकते हैं। इसलिए हम हमेशा कहते हैं कि जब भी आपने एक्सपेरिमेंटल रिसर्च करनी होगी तो True Experimental Designs जो होते हैं ये अपने स्ट्रक्चर में सबसे ज़्यादा वेल डिफाइंड होते हैं और इनको इस्तेमाल किया जाए तो आपके threats to validity of research findings जो हैं वो मिनिमाइज हो जाते हैं।